Hello student, welcome back my YouTube channel Gaurav fourteen RUHS YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं पैरामेडिकल की काउंसलिंग को लेके। लगातार एक स्टूडेंट का एक ही कमेंट है कि सर पैरामेडिकल का जो काउंसलिंग नोटिफिकेशन या शेड्यूल डाला है RUHS ने, उसमें उनको कंफर्म नहीं हो पा रहा कि अलॉटमेंट लेटर कब आएंगे और रिपोर्टिंग कब से स्टार्ट होगी। इस चीज़ पर आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए लेके चलता हूँ मैं आपको सीधा RUHS की वेबसाइट पर, जहाँ से मैं आपको क्लियर करके दिखाऊंगा कि कौन सी इन्फॉर्मेशन कब है। देखो, वैसे RUHS जो भी करता है बहुत लेट ही करता है। RUHS यूनिवर्सिटी का नाम लेट यूनिवर्सिटी रख देना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने एक जोल किया है। सबसे पहले हम स्क्रीन पर चलते हैं, जहाँ से मैं दिखाता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ RUHS की वेबसाइट को, RUHS की वेबसाइट ओपन करने के बाद मैं यहाँ से एडमिशन 22-23 पर क्लिक करके सीधा पैरामेडिकल के फोल्डर को खोल लेता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं काउंसलिंग शेड्यूल। तो आप सभी ने काउंसलिंग शेड्यूल देख लिया, हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं। ठीक है, ये डाउनलोड हो रहा है। चलो, अब ये डाउनलोड हो चुका है। तो इसमें आप देखेंगे यहाँ पे B P T, B R T, B M L T जितने इत्यादि पैरामेडिकल के कोर्स हैं इनके बारे में लिखा है। इसको थोड़ा नीचे की तरह स्क्रॉल करते हैं तो हमको यहाँ पर काउंसलिंग का शेड्यूल दिखता है। इन्होंने एक चीज़ लिखा है कि जो अलॉटमेंट लेटर से रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है वो आपकी 24 तारीख को आएगी, ना कि आपके अलॉटमेंट लेटर। तो जो भी स्टूडेंट पैरामेडिकल का ये सोच रहा है कि 24 तारीख को हमारा अलॉटमेंट लेटर आएगा, वो बिल्कुल गलत सोच रहा है, क्योंकि 24 तारीख को आपका अलॉटमेंट लेटर नहीं आने वाला है। आपका अलॉटमेंट लेटर पब्लिक होगा वो आपका 4 फरवरी को होगा। सोच सकते हो 24 से 4 मतलब 6 और 4 10, 10 दिन बाद अलॉटमेंट लेटर आएंगे। ये 10 दिन पहले अलॉटमेंट लेटर की इन्फॉर्मेशन देके करना क्या चाहते हैं, मेरे को तो यही समझ नहीं आता। RUHS ने ऑलरेडी इतना सेशन लेट कर रखे हैं, काउंसलिंग भी इतना डिले करवा दी। जब अलॉटमेंट लेटर 24 को ही निकाल देना, ये 24 को इन्फॉर्मेशन देके 4 तारीख को अलॉटमेंट लेटर निकालेंगे। तो स्टूडेंट आप इस चीज़ का ध्यान रखें, 4 तारीख इन्होंने फिक्स की है तो I think 5 तक ही आ पाएगा, क्योंकि शाम को आएगा या फिर दिन में आता है। तो 4 तारीख को आपका अलॉटमेंट लेटर होगा और रिपोर्टिंग की प्रक्रिया आपकी 5 तारीख से स्टार्ट होगी, क्योंकि 4 तारीख को तो अलॉटमेंट लेटर आएगा। तो ये था आपका जो डाउट जो अब मैंने सॉल्व कर दिया। तो अब सभी जितने भी काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है जिन भी कोर्सेज का, उनकी 4 तारीख से अलॉटमेंट लेटर जारी होकर 5 तारीख से आपकी रिपोर्टिंग स्टार्ट होगी। अब जो भी स्टूडेंट पूछ रहा है उसके लिए ये सॉल्यूशन है, तो अब वो चिंता ना करे, आपका 5 तारीख को अलॉटमेंट लेटर आएगा, 24 तारीख को सिर्फ इन्फॉर्मेशन आएगी। ठीक है, बाकी जो भी फार्मेसी का अगर इस स्टूडेंट देख रहा है कि वो लगातार एक ही कमेंट करते हैं, सर फार्मेसी की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, सर फार्मेसी की काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, तो मैं बता दूं फार्मेसी की काउंसलिंग आपकी बीएससी नर्सिंग के फर्स्ट राउंड के बाद होगी। ठीक है।